नमस्कार दोस्तों मैं फिर एक बार आपके लिए एक नए वीडियो के साथ आये हूँ जिसमें बताऊंगा कि नाग के ऑपरेशन के बाद नाग की देख भाल कैसे करें सैप्टोप्लास्टी या नजल पॉलिफ्ष की सरजरी के बाद मरीज के नाग से खून निकलना सूजन होने की समस्या का खत्रा रहता है हाला कि सर्जरी के बाद थोड़ा सा ब्लड आना कोई बड़ी समस्या नहीं है किन्तु अधिक आने पर अपने डॉक्टर से शंपर्क जरूर कर ले और डॉक्टर के द्वारा बताये गए निर्देसों को सही से फॉलो करना चाहिए नाक की सर्जरी के बाद डॉक्टर नोज को पैक कर दिया जाता है जिससे की ब्लडिंग रुख जाए और फोर्टी एट हॉवर्ट के बाद नजल पैक को निकाल दिया जाता है नाक के ऑपरेशन के दौरान सूजन को कम करने के लिए लेटने के दौरान सर को उचा रखा जाता है नाक आख वचेहरे पर ऑपरेशन के बाद 24 घंटे तक या डॉक्टर के निर्देस के अनुसार बर्प लगाए नाक के ऑपरेशन के बाद दो दिनों तक तरल ज़्यादा पिए और केवल सौफ्ट चीजे ही खाए सौफ्ट ब्रस से नियमित दातों को ब्रस करे और माउट को क्लीन रखे नाक के ऑपरेशन के बाद अगर आपको छीक आने पर मुक खोल कर समाने तरीके से छीके नाक के ऑपरेशन के बाद नेजल इस्प्रे का इस्तमाल करना है ताकि नाक सूखे नहीं और इसमें मैल जमा ना हो शके नाक के ऑपरेशन के बाद अगर नाक से खून आए तो सीधे बैठ जाए और सर को सीधा रखे और नाक के नीचे तॉलिया रख ले अगर गले में बलड आए तो थूख दे और पास से दस मिनट तक बंद ना हो तो डॉक्टर को तुरन दिखाए हुआ पास से डॉलिया बलाए रखेज दिखाए